नमस्कार, राम राम, सलाम, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं आपका दोस्त Girish Sharma, real estate consultant. Partition deed part two में आपका स्वागत है। अब बिल्कुल भी समय खराब ना करते हुए हम जल्दी से बात करते हैं कि यदि कोई ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी संपत्ति हो जिसे कि प्रैक्टिकली डिवाइड ना किया जा सकता हो तो फिर क्या किया जाए। पार्टीशन डीड को क्या रजिस्ट्रार ऑफिस में रजिस्टर्ड करवाना जरूरी है, अनिवार्य है, या फिर इसे बिना रजिस्टर्ड करवाए भी काम चल सकता है? इस सब में खर्च कितना आता है और क्या पार्टीशन डीड को भविष्य में कैंसिल भी करवाया जा सकता है? इसमें और किस किस तरह की फैमिली फॉर्मेलिटीज को पूरा करना पड़ता है? दोस्तों, यह सब जानने के लिए कृपया पार्टीशन डीड से जुड़ी इस विशेष श्रृंखला को आप आखिरी तक जरूर देखें।
For property related tips, press the bell icon and subscribe to the channel so that you never miss a video from Property Tips by Girish Sharma.
दोस्तों, एक तो किसी भी प्रॉपर्टी को उस प्रॉपर्टी के सभी को ऑनर्स मिलकर आपसी समझौते के तहत ही उसका पार्टीशन यानी कि बंटवारा कर सकते हैं। यदि सभी साझेदारों में से कोई एक भी ना चाहे तो फिर इस तरह का बंटवारा होना संभव नहीं हो सकता। यह पार्टीशन डीड सिर्फ एक ही प्रॉपर्टी के लिए बनवाई जा सकती है, ना कि कई अलग अलग प्रॉपर्टीज की। और यदि उस पर्टिकुलर प्रॉपर्टी को प्रैक्टिकली डिवाइड करना संभव ना हो तो फिर या तो उसे पूरी की पूरी प्रॉपर्टी को ही बेचना होगा, या फिर जो को ऑनर या कहें कि जो साझेदार अपने हिस्से की प्रॉपर्टी बेचना चाहता है उस हिस्से को दूसरे साझेदार मिलकर या फिर इंडिविजुअल रूप से अनडिवाइडेड रूप में उसे खरीद सकते हैं। अब बात आती है पार्टीशन डीड को रजिस्टर्ड करवाने की। तो इस डीड को उस एरिया के सब रजिस्ट्रार ऑफिस में रजिस्टर्ड करवाना अनिवार्य है, जरूरी है। बिना रजिस्टर्ड के पार्टीशन डीड की कोई भी किसी भी तरह की कानूनी मान्यता नहीं होगी। पार्टीशन डीड को रजिस्टर्ड करवाने के पश्चात उस रजिस्टर्ड डॉक्यूमेंट की सिर्फ एक ही प्रति यानी कि एक ही कॉपी मिलती है, भले ही उस प्रॉपर्टी के कितने भी वारिस क्यों ना हो। आ, उसकी आप सर्टिफाइड कॉपी अगर चाहें तो जितनी भी निकलवाना चाहें उसे निकलवा सकते हैं। यहां आपको मैं एक बात और बताना चाहता हूं जो कि आपके लिए जानना बहुत जरूरी है कि पार्टीशन डीड की सर्टिफाइड कॉपीज भी उतनी ही वैल्यू रखती है जितनी की ओरिजिनल रजिस्टर्ड डीड। अब बात आती है कि पार्टीशन डीड को क्या चैलेंज किया जा सकता है और क्या भविष्य में भी कभी इसे कैंसिल करवाया जा सकता है। तो दोस्तों, इसके लिए मैं आपको बता दूं कि हमारा देश एक डेमोक्रेटिक देश है। यहां हर व्यक्ति स्वतंत्र है, हर व्यक्ति को किसी भी चीज को चैलेंज करने का अधिकार है, लेकिन उसके लिए उसके पास पूरे तथ्य और पुख्ता सबूत होने चाहिए। जहां तक सवाल है पार्टीशन डीड का, तो यह क्योंकि सिर्फ को ऑनर्स के बीच में की जाती है, तो बाहर का कोई व्यक्ति भला इसे क्यों चैलेंज करेगा। हाँ, यदि किसी को ऑनर को इसमें छुपा लिया गया हो या उसके बारे में किसी तरह की कोई गलत जानकारी पेश की गई हो या किसी को ऑनर की मृत्यु के पश्चात उसके वारिसों को किसी भी तरह के लालच के चलते जानबूझकर उस डीड में उनका जिक्र ही ना किया गया हो, तो वह वारिस भविष्य में कभी भी उस पार्टीशन डीड को चैलेंज कर सकते हैं, उसे कैंसिल भी करवा सकते हैं। लेकिन वह पार्टीशन डीड उस सब रजिस्ट्रार के ऑफिस में कैंसिल नहीं करवाई जा सकती जहां उसे रजिस्टर्ड करवाया गया था, क्योंकि सब रजिस्ट्रार के पास उस रजिस्टर्ड डीड को कैंसिल करने की पावर ही नहीं होती। उसके लिए उस वारिस को अलग से सिविल कोर्ट में याचिका दायर करनी होगी, जिसके लिए उसके पास अपनी बात को सिद्ध करने के लिए, जैसा कि मैंने आपसे पहले ही कहा कि पर्याप्त सबूत होना लाजमी है। दोस्तों, अपनी अगली वीडियो में यानी कि पार्टीशन डीड पार्ट थ्री में मैं आपको बताऊंगा कि इस सब प्रोसीजर में खर्चा कितना आता है, समय कितना लगता है और इसमें और किस किस तरह की पारिवारिक फॉर्मेलिटीज को पूरा करना होता है, जिससे कि भविष्य में किसी भी ज्वाइंट फैमिली के सदस्य को कोई भी किसी भी तरह की दिक्कत ना आए। अपने उस नई वीडियो partition deed part three के साथ जल्दी मैं आपसे रूबरू होता हूं। तब तक के लिए इजाजत। और हां, पार्टीशन डीड पार्ट वन यदि आप किसी कारणवश ना देख पाए हो तो कृपया उसे भी जरूर देखें। उस वीडियो का लिंक भी मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप वहां से भी उस लिंक को प्रेस कर कर वो पूरी की पूरी वीडियो देख सकते हैं। और एक बात, जिन मित्रों ने मेरे इस channel property tips by Girish Sharma को सब्सक्राइब कर लिया है, उन सभी मित्रों का मैं तहे दिल से धन्यवाद करता हूं, उनका शुक्रिया अदा करता हूं। कृपया मेरे सभी ज्ञानवर्धक वीडियोस आप उन लोगों तक जरूर पहुंचाएं, अपने उन सभी इष्ट मित्रों, सगे संबंधियों को शेयर करें जिन्हें वाकई में ही इनकी जरूरत है। जय हिंद, जय भारत। आपका अपना Girish sharma.